क्योंकि हिन्दुत्व कभी पूर्ण विराम नहीं मानता और हिन्दुत्व किसी एक खान पान रीति रिवाज पूजा कर्म में जकड़ा हुआ नहीं है, वो रिलीजन नहीं है, वो धारणा करने वाला नियम है जिसको धर्म कहते हैं। धर्म की यही व्याख्या है। धर्म जिसके सस्टेनेंस जिसको कहते हैं आजकल सस्टेनेबिलिटी, तो धर्म सस्टेन करता है सारी सृष्टि के जीवन को, मानवों सहित, अनेक राष्ट्रों सहित, मेरे अपने जीवन सहित संपूर्ण सृष्टि के जीवन को एक साथ धारण करता है, एक साथ सबकी प्रगति करता है। शरीर, मन, बुद्धि के साथ आत्मा तक की यात्रा तीनों की एक साथ पूरी कराता है। व्यक्ति को, समाज को और सृष्टि को एक साथ सुखी करता है। विकास और पर्यावरण में झगड़ा नहीं मानता, समाज और व्यक्ति में संघर्ष नहीं मानता, किसी को दबाता नहीं, तीनों को एक साथ आगे बढ़ाता है। जो अर्थ और कामों को न नकारते हुए उनके उचित महत्व का निर्धारण अपने अनुशासन में करके मनुष्य के जीवन को मुक्ति की ओर बढ़ाता है, वो धर्म है, जिससे इस लोक में और परलोक में दोनों में सुख मिलता है। अपने अपने स्वभाव के अनुसार अपने कर्तव्य का निर्धारण ताकि सबका जीवन सुखी हो, जिन नियमों के, शाश्वत नियमों के आधार पर होता है, वो धर्म है। और उस धर्म के चार पैर भागवत में बताए गए हैं, श्रीमद् भागवत में। मोहन भागवत ने नहीं बताए, श्रीमद् भागवत में बताए। वो चार पैर है सत्य, करुणा, शुचिता और तपस्या। ये कभी नहीं बदलता। इस धर्म को आज हिंदू धर्म कहा जाता है। यह धर्म भारत से निकले सब विचारधाराओं ने बताया है। सत्य का सतत अनुसंधान करो, हम सत्य बताते उस पर चलो, ऐसा नहीं कहा। फेथ नहीं है, मैंने ऐसा अनुभूत किया है, तुम करके देखो, तुम्हारी अनुभूति तुम्हारे लिए।